Hello everyone, welcome to our YouTube channel. Start करते हैं हमारी नेक्स्ट पार्ट को। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने स्टार्टिंग के 50 क्वेश्चन डिस्कस कर रखे थे। आज हम आगे के 50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। डिस्कशन बाइलिंगुअल रहेगा, पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिएगा। और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 151 के साथ। Which is the correct example of complex with maxim simple, यानी कि जो हमारी मैक्सिम्स होती है सिंपल टू कॉम्प्लेक्स, उसका करेक्ट एग्जाम्पल इसमें से कौन सा है हमें यह बताना है। फर्स्ट है to present concrete thing first, जो कॉन्क्रीट थिंग्स है उन्हें पहले प्रेजेंट करो। The teacher should first try to familiarise the student with the whole lesson. देखिए ये वाला जो है कॉन्क्रीट थिंग्स पहले प्रेजेंट करना, ये तो होता है आपका कॉन्क्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट, इसे हम बोलते हैं मूर्त से अमूर्त। ये तो मूर्त से अमूर्त हो गया। इसमें कह रहे हैं कि होल लेसन के साथ पहले बच्चों को होल लेसन पहले बताओ, यानी पूरे लेसन का ओवरव्यू पहले दे दो। तो ये होता है आपका होल टू पार्ट, जिसे हम बोलते हैं संपूर्ण से अंश। थर्ड है we are combine new knowledge with old knowledge, old knowledge के साथ न्यू नॉलेज को कंबाइन करना। और फोर्थ है सिंपल और easy things should be presented to the student for the first time and gradually they should move toward complex और डिफिकल्ट थिंग। पहले सिंपल दो फिर कॉम्प्लेक्स की तरफ जाओ, तो यही आपकी मैक्सिम्स बन जाती है सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। तो right answer option number D होना चाहिए और डी ही राइट आंसर होगा। लेकिन ऑफिशियल आंसर की में इसका आंसर सी दे रखा है, बट डी इसका राइट आंसर होगा। एक आध क्वेश्चन रॉन्ग एग्जाम्स में हो जाते हैं। तो मैक्सिम सिंपल से सम्मिश्रण के लिए कौन सा उदाहरण ठीक है? सरल या आसान चीज़ों को छात्रों को पहले प्रस्तुत की जानी चाहिए और धीरे धीरे उसे कठिन चीज़ों की ओर बढ़ना चाहिए। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 152 की तरफ। What is the difference between cooperative education and collaborative learning? Cooperative education and collaborative learning का मतलब क्या है? देखिए कोऑपरेटिव एजुकेशन जो होती है वो फेस टू फेस होती है, ये बात बिल्कुल सही है। अगर आप इनके बारे में सर्च करोगे तो आपको ये स्टेटमेंट एज it is देखने के लिए मिल जाता है। एंड कोलेबरेटिव लर्निंग ऑनलाइन होती है, ये इसकी क्वालिटी में से एक है, ठीक है। इनकी बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसमें से एक कैरेक्टरिस्टिक्स ये भी आती है कि कोऑपरेटिव लर्निंग आप ऑनलाइन भी कर सकते हो and and sorry collaborative learning online कर सकते हो and cooperative education face to face होती है। बाकी और ऑप्शंस लिखे वो भी थोड़े बहुत ठीक है, बट वो सबसे ज़्यादा सही ऑप्शन नंबर ए ही है, तो ए ही इसका राइट आंसर रहेगा। बाकी ये जो चीज़ें हैं ये चीज़ें कुछ सही हैं और कुछ पूरी तरह से सही नहीं है, सेटिस्फाई नहीं करती हैं। तो आगे बढ़ते हैं, इंग्लिश हिंदी में देख लेते हैं। सहकारी शिक्षा और सहयोगी शिक्षा के बीच क्या अंतर है? सहकारी शिक्षा आमने सामने है और सहयोगी शिक्षा ऑनलाइन है, इस तरह से।
इससे हम ऐसे ही समझ सकते हैं कि जब आप सहकारी में मतलब दो लोग साथ में, दो या तीन लोग साथ में मिलकर आमने सामने बैठे हुए होते हैं और डिस्कस कर रहे होते हैं। सहयोगी में एक हम कह सकते हैं कि जैसे आप ऑनलाइन पढ़ रहे हो मे, मेरे साथ, तो ये एक तरह से कोलेबरेटिव हो गई। आप अपने दोस्त के साथ पढ़ रहे हो तो वो एक तरह से कोऑपरेटिव हो गई या सहकारी हो गई, इस तरह से। 153 है, A most common scenario in school is children not, not being able to read. हमारे स्कूल में एक बहुत बड़ी समस्या होती है कि बच्चे पढ़ने में सक्षम नहीं होते। As a teacher how will you promote reading in your students? तो आप अपने बच्चों में रीडिंग को कैसे प्रमोट करोगे? पीयर रीडिंग से, पीयर रीडिंग इतना अच्छा होगा नहीं। Telling them to visit library, library जाना बच्चों को पहले ही पढ़ना नहीं आ रहा तो लाइब्रेरी जाके क्या करेंगे। Reading with the appropriate gestures and dramatization, ये बात बिल्कुल ठीक है। अगर प्रॉपर जेस्चर्स के साथ या उतार चढ़ाव के साथ एंड ड्रामेटाइजेशन के साथ पढ़ाया जाए तो वे अच्छा सीख सकते हैं। Telling them to read at home, बच्चों से बोलो कि घर पर पढ़ो तो ये भी कुछ इतना होगा नहीं <laughs> क्योंकि बच्चों को पहले ही पढ़ने में दिक्कत आ रही है। हल्की सी खांसी है, <clears throat> गला उतना साफ अभी तक हो नहीं पाया। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी रहेगा। स्कूलों में एक सबसे आम समस्या यह है कि बच्चे पढ़ने में सक्षम नहीं है। एक शिक्षक के रूप में आप अपने छात्रों को पढ़ने में कैसे बढ़ावा देंगे? उपयुक्त भावभंगिमा, नाटकीयता आदि के साथ छात्रों को पढ़ाने के लिए कहकर। आगे बढ़ेंगे 154 की तरफ। When the British come to India in 1813, what was the medium of education introduced by them in primary school? जब 1813 में ब्रिटिश भारत आए थे तो प्राथमिक विद्यालयों में उनके द्वारा की गई शिक्षा का माध्यम क्या था? देखिए जो इंग्लिश है वो मैकाले मिनट से आया था 1834 में, उसके बाद फिर इंग्लिश को मीडियम बना दिया था, भाषा का माध्यम अंग्रेजी को कर दिया था। लेकिन इससे पहले रीजनल लैंग्वेज चलती थी, ठीक है। अंग्रेज भले ही आ गए थे लेकिन जो शिक्षा थी वो रीजनल लैंग्वेज में ही चलती थी, यानी कि क्षेत्रीय भाषा में ही चलती थी। तो right answer option number D होगा। 155 है, what is the main purpose of launching EDUSAT? EDUSAT satellite launch की गई है, इसका मेन पर्पस क्या था? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है fixing the gap in teachers by using educational programs. ये बात कुछ हद तक ठीक है कि जो बीच में गैप है, जो गैप रह जाते हैं टीचर्स की क्वालिफिकेशन में या किसी भी कारणवश, उसको पूरा करना। To train teachers to use technology effectively, ये भी हम कह सकते हैं कि हाँ ये भी इसका एक फ़ायदा हुआ है, टीचर्स को ट्रेन करने में सहायता मिली है। To provide education to all people specially specially children from remote areas to the country who can not go school और कॉलेज। ये बात कुछ ज़्यादा ठीक लग रही है कि पहली बात तो एजुकेशन आप सर हर एक व्यक्ति को दे रहे हो और उन बच्चों को स्पेशली दे रहे हो जो ऐसी एरियाज में रहते हैं जहाँ पर बच्चे स्कूल और कॉलेज तक नहीं पहुँच पाते। तो ये था मेन पर्पस इसको लॉन्च करने का। डी ऑप्शन और देख लेते हैं, creating high quality education programs for student. हाँ ये भी कुछ हद तक ठीक है, लेकिन जो आ, सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा है वो ऑप्शन नंबर सी लग रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ये में देखेंगे एडुसेट लॉन्च करने का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो एडुसेट लॉन्च करने का मुख्य उद्देश्य था सभी लोगों को शिक्षा प्रदान करना, खासकर देश के दूर दराज के क्षेत्रों में बच्चों को जो कि स्कूल या कॉलेज नहीं जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 156 की तरफ। 156 है, in a class of 40 students the learner show personal preference of learning, how would you follow a teacher. 40 छात्रों की कक्षा में शिक्षार्थी सीखने की व्यक्तिगत प्राथमिकताओं को दिखाता है। ठीक है, एक शिक्षक के रूप में आप किसका पालन करेंगे? व्यक्तिगत प्राथमिकताओं को दिखाने का मतलब यह है कि हर बच्चा चाहता है कि उसे उसके तरीके से पढ़ाया जाए, या हर बच्चे की ये नीड होती है कि उसे उसकी तरह से पढ़ाया जाए। तो आप क्या करोगे? टीचर गाइडेड लर्निंग का यूज़ करोगे, use of different types of teaching learning methods, बिल्कुल हम different types of teaching learning methods का यूज़ करेंगे बच्चे के हिसाब से। Conducting several test, several test से कुछ होगा नहीं, सेम टाइप से तो कुछ होना ही नहीं है, और टीचर गाइडिंग लर्निंग से भी कुछ नहीं होना। अगर आपकी क्लास में डिफरेंट टाइप्स के बच्चे हैं और होते ही हैं, बच्चों में व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती ही हैं, तो right answer option number B ही बनेगा। आप डिफरेंट टाइप्स की टीचिंग लर्निंग मेथड्स का वहाँ पर यूज़ करोगे। विभिन्न प्रकार के शिक्षण सीखने के तरीकों का प्रयोग। 157 है, what comes under the practical branch of mathematics. Mathematics की जो प्रैक्टिकल ब्रांच है इसके अंदर क्या आता है? इसके अंदर आता है linking wide range of study to wider use. आप अध्ययन का इस तरह से यूज करो कि आप उसे व्यवहारिक जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर पाओ, व्यवहारिक जीवन में विस्तृत तरीके से उसे यूज़ कर पाओ। अगर ऑप्शन नंबर फर्स्ट नहीं होता तो फिर हम अरिथमेटिक की तरफ चले जाते हैं। एल्जेब्रा जियोमेट्री का इतना ज़्यादा व्यवहारिक यूज़ नहीं होता है। अभी फिलहाल के लिए option number A right answer रहेगा। Question number 158, basic role of skills related to language learning. Language learning से रिलेटेड बेसिक स्किल्स क्या है? Stay in sorry basic roles of role of skills related to language learning. Basic role जो होता है लैंग्वेज लर्निंग का वो कहाँ तक जा रहता है? प्राइमरी क्लास तक जाकर रुक जाता है, stop at primary level, extended to the secondary level, या फिर goes to secondary and senior secondary level. देखिए भाषा कौशल से जुड़े जितने भी आपके आधारभूत भाषा जुड़े कौशल की जो भी आधारभूत भूमिका है वो आपके सेकेंडरी से सीनियर सेकेंडरी तक जाती है। आप हर क्लास में जब जैसे ही आप नेक्स्ट इस क्लास में एंटर करते हो आपको कुछ नई चीज़ें ही देखने को मिलती हैं जो कि काफ़ी बेसिक ही होती हैं एक तरह से हम कहें तो, ठीक है। तो हम ये नहीं कह सकते कि प्राइमरी लेवल पर सारी बेसिक चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं या फिर सेकेंडरी लेवल पर सारी बेसिक चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, ये कभी ख़त्म नहीं होती है, ये चलती ही रहती हैं। Right answer option number D रहेगा, माध्यमिक और बड़े वरिष्ठ माध्यमिक चरण तक जाता है। 159, which of the following is an example of deductive method. Deductive method होती है हमारी जो चलती है exam sorry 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 example नहीं आएगा यहाँ पर, रूल आएगा हमारी रूल टू एग्जाम्पल की तरफ, जिसे हम बोलते हैं।
नियम से उदाहरण। और डिडक्टिव को क्या बोलते हैं? तो डिडक्टिव मेथड में सबसे पहले नियम बताया जाता है। Explain the definition of noun, give examples of noun and recall the noun. ये बात बिल्कुल सही है, पहले आप डेफिनेशन दे रहे हो, definition and examples of noun and at particular time, मतलब दोनों एक साथ ही देते हो तो दोनों एक साथ नहीं देते हैं। So various things related to noun and ask student to formulate noun definition. पहले एग्जाम्पल बता रहे हैं, वेरियस थिंग्स बता रहे हैं यानी एग्जाम्पल बता रहे हैं, तो ये तो आपका आ, आगमन विधि हो जाएगा inductive method. Give examples of noun, ये भी आपका इंडक्टिव मेथड हो जाएगा। तो डिडक्टिव ऑप्शन मेथड के लिए ऑप्शन नंबर ए ही सही है। पहले आप एग्जांपल दे रहे हो, सॉरी पहले आप डेफिनेशन दे रहे हो और फिर आप एग्जांपल की तरफ मूव कर रहे हो। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। माउस लगाना भूल गया मैं, चलो अभी एक मिनट रुको। Hindi Medium वाले हिंदी में देख लीजिए, मैं माउस लगाता हूँ। ओके, इंसर्ट हो गया है। निगमन विधि का उदाहरण कौन सा है? संज्ञा की परिभाषा की व्याख्या, संज्ञा के उदाहरण देना और संज्ञा को दोहराना। क्वेश्चन नंबर 160 है, what is the correct sequence of basic skills of language. Language सीखने की बेसिक स्किल्स क्या है? सीखने की बेसिक स्किल है एल एस आर डब्ल्यू। सबसे पहले लिसनिंग, इसके बाद स्पीकिंग, रीडिंग और लास्ट में आता है राइटिंग। बुनियादी कौशल का सही क्रम क्या है? सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। एक सौ इकसठ है, which of the following are self defence activities. Self defence activities कौन सी है? आत्मरक्षा के लिए कौन सी एक्टिविटीज आप करोगे? डांस, फिशिंग से तो होगी नहीं, आसन प्राणायाम से भी नहीं होगी, मास फिजिकल ट्रेनिंग डंबल से भी नहीं होगी, hiking, trekking, judo and karate. तो जूडो कराटे से तो बिल्कुल आपकी सेल्फ डिफेंस हो ही जाएगा, आत्मरक्षा हो ही जाएगी। तो option number D right answer रहेगा। 162 है, on which principle is drama in school based. जो ड्रामा होता है वह विद्यालय में विद्यालय में जो ड्रामा होता है वह किस नियम पर या किस सिद्धांत पर आधारित होता है? लाइफ स्किल्स की एजुकेशन थोड़ी बहुत मिलती है, एक्सप्रेशंस भी इसमें होते हैं, लर्निंग बाय डूइंग थोड़ी ज़्यादा होती है, थ्योरी ऑफ एक्सप्रेशंस भी थोड़ी बहुत होती है। तो ज़्यादा क्या हो रही है? सबसे ज़्यादा लर्निंग बाय डूइंग हो रही है, तो करके सीखने के सिद्धांत पर ही आपका आधारित होता है।
163 है, in a way of working with children and creating setting to caring and education that are friendly to nature, इसे बोलते हैं नेचर टीचिंग। बच्चों के साथ काम करने और प्रकृति के अनुकूल देखभाल और शिक्षा के लिए सेटिंग बनाने का एक तरीका है। तो ये है आपका प्रकृति अध्यापन, ठीक है। ये फैक्ट एज इट इज लाइनें उठ के ये आती है ऑफिशियल डॉक्यूमेंट से, इनका हम कुछ कर नहीं सकते हैं। 164 है, the branch of science which deals with institution and activities of human society and studies the interrelation of individuals as members of society. देखिए सोसाइटी आ गया, ह्यूमन सोसाइटी आ गया, और ये एक साइंस की ब्रांच है, तो ये सिंपल क्या होगा, यहाँ पर सोशल की बात चल रही है और सोशल को हम किस तरह से पढ़ रहे हैं, एक साइंस के अंदर पढ़ रहे हैं, तो ये आपका सोशल साइंस हो जाएगा। विज्ञान की शाखा जो मानव समाज, समाज आ गया तो सामाजिक विज्ञान, बस। 165 है, थोड़ा सा ब्लर हो गया है ये पीडीएफ, बट मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। What is the most appropriate strategy for environmental studies education? Environmental study education के लिए सबसे सही स्ट्रेटेजी क्या होगी? Debates, lecture, laboratory work and art craft. Lecture effective नहीं रहेगा, अप्रोप्रिएट नहीं रहेगा। लेक्चर अप्रोप्रिएट नहीं रहेगा। Simulations and games, simulation and games हो सकते हैं, डिबेट्स भी हो सकता है, रीडिंग भी हो सकता है, लेबोरेटरी वर्क भी हो सकता है। छोटी क्लास में तो इतना लेबोरेटरी वर्क नहीं हो पाएगा, फिर भी कुछ हद तक ठीक है। स्मॉल ग्रुप्स प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट बहुत सही बात है। फील्ड ट्रिप बिल्कुल सही है। आउटडोर स्टडीज एंड एग्जीबिशंस, इसमें ही सारे ही ऑप्शन ऐसे दिए हैं जो बिल्कुल सही हैं इन्वायरमेंट की स्टडी के लिए। So right answer option number D ही होगा। 165 का option number D right answer हो जाएगा। लघु समूह परियोजना क्षेत्र द्वारा बाह्य अध्ययन और प्रदर्शनी। 166 है, which of the following is an example of inductive method. Inductive method का एग्जाम्पल कौन सा है? So examples of angles and ask for definition of angles. Inductive में पहले क्या बताओगे? पहले एग्जाम्पल्स बताओगे, फिर एग्जाम्पल से हम रूल की तरफ जाएंगे। तो पहला तो हमें ठीक ठाक लग रहा है, एक्सप्लेनिंग द लॉ ये नहीं होगा, आस्किंग डेफिनेशन होगा नहीं। To show the cutout of angles, to tell angles, to tell the law of angles, then ask more examples of angles, ये भी आपका इंडक्टिव का ही है। अब ये दोनों ही इंडक्टिव के हैं, लेकिन इन दोनों में से मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा होगा? तो most appropriate answer option number D वाला होगा, क्योंकि पहले आप एंगल्स के कटआउट से दिखा रहे हो बच्चों को, एंगल का ओवरव्यू दिखा रहे हो, फिर आप उनको नियम बताते हो, फिर बच्चों से खुद आप एग्जाम्पल पूछते हो, ठीक है। तो ये भी आपका कुछ उसी तरह का है, एग्जाम्पल टू रूल्स की तरह का। यहाँ पर सिंपल एग्जाम्पल टू रूल दिखा है, लेकिन इसको और सही तरीके से डिफाइन करा है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी रहेगा।
Option number D right answer हो जाएगा। कोणों के कटआउट दिखाना, कोणों के नियम को बताना और फिर कोणों के अधिक उदाहरण पूछना। 167 है, What is meant by pedagogy of mathematics. Mathematics की पेडागोजी का मतलब है गणित पढ़ाने का विज्ञान। गणित के शिक्षण शास्त्र से अभिप्राय क्या है? गणित पढ़ाने के विज्ञान से है। 168 है, How can we develop psychomotor skills among students. हम छात्रों में मनोक्रियात्मक कौशल कैसे विकसित कर सकते हैं? साइकोमोटर मतलब जिसमें बच्चे के हाथ पैर ज़्यादा चल रहे हों। बच्चे के हाथ कहाँ पे ज़्यादा चलेंगे? आर्ट क्राफ्ट गतिविधि यानी कि कला और शिल्प गतिविधियों में बिल्कुल चलेंगे। ऐसे लिखने में तो दिमाग चलेगा, पजल्स में सिर्फ दिमाग चलेगा एंड क्रॉस वर्ड्स में भी सिर्फ दिमाग चलेगा। तो ये तीनों बच्चे के बच्चे के कॉग्निटिव स्किल के लिए ठीक है, ठीक है, संज्ञानात्मक कौशल के लिए तो ये ठीक है, संज्ञान विकसित होगा, लेकिन साइकोमोटर स्किल के लिए आर्ट एंड क्राफ्ट। 169 है, according to the national curriculum framework 2005 what are the objectives of teaching environmental science. National curriculum framework 2005 के अनुसार एनवायरमेंटल साइंस पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य क्या है, ये बताना है हमें। फर्स्ट है एप्लीकेशन विद द एनवायरनमेंट, बिल्कुल सही, एनवायरनमेंट के साथ एप्लीकेशन करना यानी कि अनुप्रयोग करना ईवीएस पढ़ाने का एक रोल हो जाता है। Creating awareness about the environmental issues, कह सकते हैं अवेयरनेस इससे बढ़ेगी ही। To create cognitive ability and resourcefulness to make the child curious about the social order. यहाँ पर आप सामाजिक व्यवस्था के बारे में बच्चे को आप क्यूरियस बना रहे हो, उसकी संज्ञानात्मक क्षमता को विकसित कर रहे हो, तो कुछ हद तक ये भी ठीक है। Developing understanding based on observation and examples, observation and examples के तौर पर अंडरस्टैंडिंग विकसित करना ये भी सही है। तो चारों के चारों ही ऑप्शन सही है। तो फिर सही आंसर क्या होगा? तो फिर हम इसमें से मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर की तरफ जाएंगे। एनसीएफ 2005 बोलता है कि बच्चे अपने एनवायरनमेंट के साथ करके सीखते हैं, एनवायरनमेंट के साथ प्रैक्टिकल करके, ऑब्जर्व करके या उसके साथ अनुप्रयोग करके सीखते हैं। तो right answer option number A रहेगा। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संरचना 2005 के अनुसार पर्यावरण विज्ञान पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य है परिवेश के साथ प्रयोग करना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 170 की तरफ। Which of the following sentence is most appropriate in relation to the consequence of performing physical activity? बताइएगा इनमें से कौन सा आंसर फिजिकल एक्टिविटी को परफॉर्म करने का आ, सबसे अच्छा परिणाम है। Students have a habit of habit of winning, बच्चों को जीतने की आदत लग जाती है, तो ये कोई मोस्ट अप्रोप्रिएट नहीं है। Students know the use of ground activities, ये भी मोस्ट अप्रोप्रिएट नहीं है। Each students come close to the other and adjust himself according to the circumstance, तो ये हम कह सकते हैं कि बच्चे एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं और स्थिति के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार खुद को डालना सीख जाते हैं। Students grow much faster than other student, ये भी नहीं होगा, तो right answer option number C होगा। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शारीरिक गतिविधि कराने के परिणाम के संदर्भ में सबसे उपयुक्त है? तो प्रत्येक छात्र एक दूसरे के करीब आते हैं और परिस्थितियों के अनुसार खुद को समायोजित करते हैं। 171 है, which of the following statements are true. निम्नलिखित में से कौन से स्टेटमेंट सत्य हैं? A social science is the source and repository of scientific and social knowledge. कह सकते हैं कि सोशल साइंस में साइंटिफिक साइंस की सोशल साइंस में जो आपकी सोसाइटी है उसकी साइंटिफिक नॉलेज होती है, तो बिल्कुल सही बात है। Social science studies people as a subject matter, थोड़ा बहुत ठीक है। Social science is the relation of human with the other environment, विशेषताओं के अंदर आ सकते हैं। Social science relation to the study of human relationship, ये सब थोड़ा बहुत होता है, लेकिन सबसे सही ऑप्शन नंबर ए है। गलत हम नहीं कह सकते, भले ही क्वेश्चन में पूछा गया है which of the following statement are true, but नीचे वाले स्टेटमेंट भी सही है, ठीक है, but right answer option number A ही रहेगा, क्योंकि सोशल साइंस में हम सोसाइटी का साइंटिफिक नॉलेज लेते हैं या साइंटिफिक रूप से अध्ययन कर रहे होते हैं। आगे बढ़े 172 की तरफ। How does the performing arts help students. जो परफॉर्मिंग आर्ट्स है वो स्टूडेंट्स में किस तरह से हेल्प करती है? परफॉर्मिंग आर्ट्स जो होती है वो होती है आपकी निष्पादन निष्पादन कला। निष्पादन कला किस तरह से मदद करती है? It teaches how to perform on stage, stage पे कैसे परफॉर्म करना है ये सिखाती हैं, तो थोड़ा बहुत सही है। It increase the marks of the students, marks का कोई रिलेशन इससे है नहीं। It develops self expression, creativity, pursuit of skill among the students, ये बात बिल्कुल ठीक है। सेल्फ अवेयरनेस बढ़ती है, क्रिएटिविटी बढ़ती है, बच्चे खुद को अच्छी तरह से अभिव्यक्त कर पाते हैं। It gives students career options, career option देता है, चलो कुछ नहीं तो डांस कर लेना या गा लेना या ये कर लेना। तो right answer option number C है, जो कि मोस्ट अप्रोप्रिएट है। निष्पादन कला कैसे छात्रों की सहायता करती है? तो यह स्वयं अभिव्यक्ति, रचनात्मक और छात्रों के बीच कौशल की खोज को विकसित करती है। 173 है, how should the concept of health, disease and environment determinants the health be included in the curriculum of health and physical education. स्वास्थ्य और शारीरिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में स्वास्थ्य, बीमारी और स्वास्थ्य के पर्यावरणीय निर्धारकों की जो जानकारी है उसको किस प्रकार शामिल किया जाना चाहिए कि आपकी हेल्थ किस तरह की हो, बी, बीमारियों के बारे में बताना या फिर आपके एनवायरमेंट एनवायरमेंटल डिटर्मिनेंट्स हैं, यानी कि पर्यावरण के जो निर्धारक हैं।
उनकी हेल्थ के बारे में बताना, तो किस तरह से इसे ऐड करना चाहिए। Experienced education from primary classes, यानी कि प्राथमिक वर्गों से अनुभवी शिक्षा, टेक्स्ट से तो होगा नहीं, सेकेंडरी लेवल ओनली होगा नहीं, फिजिकल एक्टिविटी से होगा नहीं, अनुभव के आधार पर शिक्षा से ही ये होगा कि जिसको एक्सपीरियंस से पहले उन्हें इंक्लूड इसमें किया जाए। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही रहेगा 173 का। स्वास्थ्य और शारीरिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में स्वास्थ्य, बीमारी और स्वस्थ पर्यावरण के निर्धारकों की अवधारणाओं को किस रूप में सम्मिलित करना चाहिए? प्राथमिक वर्गों से अनुभवी शिक्षा के रूप में करनी चाहिए। Education psychology is mainly concerned with understanding general behaviour of. Education psychology में आप किसके बारे में बात करोगे? एडल्ट्स, टीचर, वर्कर्स। आप बच्चों के बिहेवियर के बारे में बात करोगे तो right answer option number C हो जाएगा, छात्र। 175 है, the ability should be content through physical health. Ability should be concern content through physical health. देखिए 175 वाला जो क्वेश्चन है वो पूरा क्वेश्चन यहाँ पर आ नहीं पाया है, आ, ये पीडीएफ में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी इस वजह से, बट मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ यहाँ पर क्या कहना चाह रहे थे। इन्होंने बोला कि शारीरिक स्वास्थ्य के माध्यम से कौन सी क्षमताओं को आप निहित, कौन सी क्षमताओं को बढ़ा सकते हो बच्चों की। तो कॉम्पिटेंस इन कॉग्निटिव डोमेन, देखिए कॉग्निटिव डोमेन का फिजिकल से इतना ज़्यादा रिलेशन है नहीं, हालांकि थोड़ा बहुत रिलेशन है बट इतना ज़्यादा भी नहीं है। Being able to adapt to fatigue resistance, बच्चों को इतना एबल बनाए कि वह जो थकान है उसको रोक सकें या थकान उनको जल्दी महसूस ना हो। Acceptable degree of motor capacity and muscles tensions, इसकी उनके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कैपेसिटी है। तो यही इसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर बी। ठीक, 175 के बाद 176 आता है। 176 क्या पता मैंने, एक मिनट रुको, मैं 176 क्वेश्चन आपको दिखा देता हूँ। ये 176 आ गया, ठीक है। इसका पीडीएफ आपको थोड़ा अलग से मिल जाएगा, दोनों पीडीएफ में साथ में सेंड कर दूंगा, पहले वो वाला और ये दो क्वेश्चन वाला। फिर 176 है, according to national education policy what is the main reason for including environmental science as a integral part of education. National education policy के अनुसार जो इन्वायरमेंट है, इन्वायरमेंटल साइंस है, उसका उसे एक एकीकृत प्रणाली के रूप में या अभिन्न अंग के रूप में कि जिसे आप अलग नहीं कर सकते में शामिल करने का मुख्य उद्देश्य क्या था कि इन्वायरमेंट जो रहेगा वो हमारे पर, हमारे सिलेबस का एक अभिन्न अंग रहेगा। Making students aware of their environment, बच्चों को एनवायरनमेंट के लिए अवेयर करना।
Informing student about environmental issues, preparing students for future environment hazards, या फिर telling student to the value of protection and preservation of the environment. तो इसका मुख्य उद्देश्य यह था कि बच्चे पर्यावरण के प्रति जागरूक बने, उनको अवेयर करना कि पर्यावरण का संरक्षण और पर्यावरण की संरक्षा के प्रति जागरूक हो। हालांकि ऑप्शन नंबर ए भी ठीक था, लेकिन डी में कह रहे हैं कि उसकी रक्षा के लिए जागरूक हो, पर्यावरण के प्रति जागरूक तो हो लेकिन उसकी रक्षा के बारे में सोचे कि कैसे हम इसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, चीज़ों को दोहन किस तरह से हम रोक सकते हैं। ठीक, फर्स्ट भी सही है लेकिन डी ज़्यादा सही है। तो एनईपी के अनुसार पर्यावरण विज्ञान का अभिन्न अंग के रूप में समझ का मुख्य कारण था छात्रों को पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण का मूल्य बताना कि पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण कितना ज़्यादा जरूरी है। 170 वो भी बीच में छोटा सा डिस्टर्बेंस हुआ था, कोई बुलाने आ गया था, तो 177 की हम बात करेंगे। What would be included in the educational experiences provided by a science teacher to teach nature studies to their students? एक साइंस टीचर है, उसे अपने बच्चों को नेचर स्टडीज़ के बारे में बताना है, तो वह किस प्रकार के अनुभवों को प्रोवाइड करेगा बच्चों के लिए। स्पोर्ट बेस्ड साइंस टीचर में स्पोर्ट्स का कोई रोल नहीं है, आउटडोर गेम्स का भी रोल नहीं है। Field trips, technology based learning and service learning, service learning technology का कोई रोल नहीं होगा, क्योंकि टेक्नोलॉजी का रोल इसलिए नहीं होगा कि वह नेचर स्टडीज़ की बात कर रहा है, नेचर के बारे में बताना चाह रहा है। तो सर्विस लर्निंग हो जाएगा, कम्युनिटी इंगेजमेंट हो जाएगा एंड प्लेस बेस्ड एजुकेशन, ये सब कुछ हो जाएगा। बाकी ये तीनों गलती हैं। सर्विस लर्निंग दे सकता है, कम्युनिटी के साथ इंगेजमेंट करा सके और प्लेस बेस्ड एजुकेशन भी वह दे सकता है। अपने छात्रों को प्रकृति अध्ययन पढ़ाने के लिए विज्ञान शिक्षकों द्वारा प्रेरित किए जाने वाले शैक्षणिक अनुभव में क्या शामिल होना चाहिए? तो सेवा सीखना, सामुदायिक सगाई, सगाई नहीं मतलब इंगेजमेंट, इंगेजमेंट मतलब वो वाली इंगेजमेंट नहीं होती, इंगेजमेंट मतलब दूसरे के साथ जुड़ जाना, और स्थान आधारित शिक्षा आ जाएगा। ठीक, तो ये दो क्वेश्चन थे जो इस पीडीएफ में नहीं थे, जो मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर दिए हैं। अब वापस हम मूव करेंगे हमारे उसी पीडीएफ की तरफ जो कि यहीं पर साइड में है, 178 की तरफ। 175 और वो सॉरी 177 तक हमारे क्वेश्चन हो चुके हैं। 178 है। Social science teaching and learning is not important for which of the following reason. Social science की टीचिंग और लर्निंग इंपॉर्टेंट नहीं है किस रीजन की वजह से? Understanding social reforms and problems, सामाजिक सुधारों और समस्याओं को समझना, इसके लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है सामाजिक विज्ञान। ये समझने के लिए तो सामाजिक विज्ञान का अध्ययन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पूछा किस रीजन की वजह से इंपॉर्टेंट नहीं है। Knowing how to society is structured, managed and governed, society किस तरह से संगठित है, नियंत्रित है या प्रबंधित है, ये समझने के लिए भी हमें सोशल साइंस पढ़ना ही पड़ेगा। To be an active, responsible and concerned member of the society, society का एक्टिव और कंसर्न मेंबर, रिस्पॉन्सिबल मेंबर बनने के लिए भी आपको इसे पढ़ना ही पड़ेगा। Research on environment, resource and development, इसके लिए आपको ईवीएस पढ़ना पड़ेगा, ना कि आपको सोशल स्टडी पढ़ना पड़ेगा। तो right answer option number D हो गया। इसके लिए सोशल साइंस पढ़ने की जरूरत नहीं है।
सामाजिक विज्ञान शिक्षण अध्ययन निम्नलिखित कारणों में से किसके लिए महत्वपूर्ण नहीं है? पर्यावरणीय संसाधनों और विकास पर शोध करने के लिए। 179 है, What was the significance of the mid day meal programme? Mid day meal programme का महत्व क्या है या क्या था? खैर ये चल रहा है तो क्या ही बोलेंगे हम। It is a philanthropic act, ये एक परोपकारी अधिनियम है, तो कोई दान पुण्य का काम नहीं हो रहा है यहाँ पर, तो ये ऑप्शन गलत है। Combating malnutrition and also providing the basis for nutritional education, ये बात बिल्कुल सही है। कुपोषण से निपटना और पोषण शिक्षा के लिए आधार भी प्रदान कर रहा था ये। रिड्यूसिंग स्टूडेंट्स ड्रॉप आउट्स, ये थोड़ा ये मतलब सेकेंडरी एम है। Increasing the number of students, ये भी सेकेंडरी है। प्राइमरी यही है कि बच्चों को कुपोषण से निपटना। वन एट्टी है, how does rapid and important socialization take place in humans? Humans में रैपिड और सबसे महत्वपूर्ण सोशलाइजेशन होता है वो एडोलेसेंस के दौरान होता है, किशोर अवस्था के दौरान होगा। ठीक, वन एट्टी वन है, the functions of the parents teacher association are all of the following except. Parents teacher association जो होती है पीटीए, उसका फंक्शन है, किसके अलावा बाकी सारे उसके फंक्शन है। To encourage various aspects of parent involvement, ये बात बिल्कुल सही है, ये इसका फंक्शन होगा, पेरेंट्स इन्वॉल्वमेंट के वेरियस एस्पेक्ट्स को इनकरेज करना। To advise on school policies, school policies को एडवाइज करना भी आ, हम कह सकते हैं कि ये भी इसका फंक्शन हो सकता है, परामर्श दे सकते हैं। To suggest amendments in the syllabus, syllabus के बारे में तो ये बिल्कुल नहीं बोलेंगे। To organise discussion on the topics related to school discipline, school discipline के बारे में भी पीटीए में बात हो सकती है, बट सिलेबस के बारे में नहीं बोलेंगे कि बच्चों को ये पढ़ाओ या इस तरह का सिलेबस रखो। बाकी ये तीनों सही थे इसलिए ये तीनों गलत होगा, ये गलत था इसलिए ये सही हो गया क्योंकि हमसे गलत ही पूछा गया था। अभिभावक शिक्षक संघ के कार्य निम्नलिखित में से सभी हैं सिवाय के पाठ्यक्रम में संशोधन का सुझाव, ये काम आपका एनसीईआरटी का होता है, इनका नहीं होता है। Professionals in school education can be can help parents with their changing roles in all the following ways except. विद्यालय शिक्षा के पेशेवर लोग माता पिता को निम्न सभी तरीकों से उनकी बदलती भूमिकाओं के बारे में सहायता कर सकते हैं सिवाय। देखिए जो शिक्षा में पेशेवर लोग हैं वो माता पिता की किस तरह से हेल्प कर सकते हैं कि उनकी भूमिकाएं बदल रही हैं। आप उन एक्सपर्टीज़ को प्रोवाइड करा के कर सकते हो, काउंसलिंग के माध्यम से कर सकते हो, अकेडमिक सपोर्ट के माध्यम से कर सकते हो, लेकिन फूड एंड मेडिटेशन के माध्यम से आप नहीं बता सकते। फूड एंड मेडिटेशन तो एक तरह से हो गया भाई कुपोषण से निपटना, किसी तरह की समस्या से निपटना, कोई एक तरह से बीमारी फैल रही हो उसके लिए दवाई प्रोवाइड करा दो, कोई समस्या आ गई हो तो उस टाइम पे फूड प्रोवाइड करा दो, तो उसके लिए होती है ये। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा, इसकी जरूरत नहीं है, यहाँ पर सिवाय पूछा गया है। ये आपको कुछ टिक लगे हुए मिलेंगे, ये गलत भी हो सकते हैं सही भी हो सकते हैं, पुरानी सी बुक है, मतलब कि पढ़ी हुई बुक है।
As a teacher how would you define gender? Teacher के रूप में आप जेंडर को किस तरह से डिफाइन करोगे? देखो बायोलॉजिकल यूनिट्स जो है वो तो आपका सेक्स है, जेंडर सोशल बैरियर नहीं है, इनेट क्वालिटी भी नहीं है, सेंसरी आपका फिजिकल एस्पेक्ट। हम ये बोलते हैं gender is a social construct, वो बात भी सही है, लेकिन सोशल बैरियर नहीं लगा सकते। अगर सोशल बैरियर दिया है तो उसके जगह हमें फिजिकल एस्पेक्ट की तरफ जाना पड़ेगा। तो option number C right answer हो जाएगा, जेंडर जो है वो शारीरिक पहलू हो जाएगा। All of the following are responsibilities of a teacher in school administration except. निम्नलिखित में से सभी विद्यालय प्रशासन में एक शिक्षक की जिम्मेदारियां हैं सिवाय, एक शिक्षक की जिम्मेदारियां हैं एक को छोड़कर बाकी सारी। अब वो कौन सी है शिक्षक की जिम्मेदारी, हमें यह बताना है। To ensure financial benefits of self development, financial benefits को इंश्योर करना ये तो भाई टीचर की जिम्मेदारी नहीं होगी, तो ये तो मुझे गलत लग रहा है। To communicate, consult and cooperate with other members, बिल्कुल ठीक बात है, अदर मेंबर्स के साथ कम्युनिकेट करे, कंसल्ट करे, कोऑपरेट करे उनके साथ। स्कूल असेंबली को अटेंड करे, to attend employee groups and other meetings, in meetings को ज्वाइन करे, तो ये सभी सही है, बट ए वाला इतना सही नहीं है। तो right answer option number A ही हो जाएगा, आत्म विकास के लिए वित्तीय लाभ सुनिश्चित करने के। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is not community outreach outreach activity? Community outreach activity कौन सी नहीं है? वयस्क साक्षरता programme, health programme, voluntary work in hospitals and fairs, या फिर एजुकेशन एक्सकर्शन। एक्सकर्शन या शैक्षणिक भ्रमण। देखो शैक्षणिक भ्रमण में आपके समुदाय का कोई रोल नहीं है। अस्पतालों में समुदाय आपका आ जाएगा, स्वास्थ्य कार्यक्रम में समुदाय आ जाएगा और वयस्क साक्षरता कार्यक्रम में भी समुदाय आ जाएगा, इसलिए राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी बनेगा। 186 है, what is the risk factor in school? School में जोखिम कारक क्या है, रिस्क फैक्टर्स क्या है? तो बिल्कुल हमें दूर से देखने के लिए मिल रहा है, अगर आप अनसेफ वाटर दे रहे हो, अनक्लीननेस एंड पुअर हाइजीन दे रहे हो, तो ये आपका रिस्क फैक्टर के अंदर आएगा। आगे बढ़ेंगे 187 की तरफ। Parents should be encouraged to participate in all of the following decision making school activities except. निम्नलिखित में से सभी निर्णय लेने वाली स्कूल गतिविधियों में भाग लेने के लिए माता पिता को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए सिवाय किसके सिवाय? सोशली यूजफुल एक्टिविटीज़ में पेरेंट्स को आप इन्वॉल्व करोगे, कल्चरल इवेंट में करोगे, स्कूल यूनिफॉर्म में भी कर सकते हो कि बॉयज़ की यूनिफॉर्म किस तरह से हो, गर्ल्स की यूनिफॉर्म किस तरह से हो, लेकिन एग्जामिनेशन रूल के लिए आप पेरेंट्स को इन्वॉल्व वहाँ पर नहीं कर सकते। ये सबसे कम यहाँ पर पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट होती है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
परीक्षा सुधार के लिए हम माता पिता के भागीदारी को प्रोत्साहित नहीं करेंगे। In service training for teachers is designed for what? जो इन सर्विस टीचर है, शिक्षक की इन सर्विस ट्रेनिंग जो है, इन सर्विस ट्रेनिंग मतलब कि जो टीचर सर्विस कर रहे हैं उसी के टाइम पर उनकी ट्रेनिंग हो रही है, प्रशिक्षण हो रहा है, तो ये किसके लिए इसको डिजाइन किया जाता है? फर्स्ट है for the increasing needs of the education, education needs के लिए, to upgrade professional skills, knowledge and interest. ये ज़्यादा सही है कि टीचर की प्रोफेशनल स्किल किस तरह से उसे टीच करना है, उससे रिलेटेड उसको नॉलेज और उसका इंटरेस्ट, इन सबको इनकरेज करो, इन सबको अपग्रेड करो। For man power development of school system and educational enterprise, to increase job satisfaction and career perspectives. तो ये कुछ इतने ठीक है नहीं, right answer option number B ही रहेगा। उसकी प्रोफेशनल स्किल्स बेहतर हो, उसका नॉलेज बढ़े और इंटरेस्ट उसमें क्रिएट हो। शिक्षकों के लिए सेवाकालीन प्रशिक्षण किस लिए डिजाइन किया जाता है? पेशेवर कौशल, ज्ञान और रुचि का उन्नयन करने के लिए। 189 है, how are primary teachers primarily expected to contribute to organisation management? प्राथमिक शिक्षकों से मुख्य रूप से किस तरह संगठनात्मक प्रबंधन में योगदान की आशा या उम्मीद की जा सकती है? देखिए, ऑर्गेनाइजेशनल मैनेजमेंट की बात चल रही है। मैनेजमेंट के लिए by managing the human, physical and financial resource, by communicating with parents, maintaining records, by developing teaching aids. यहाँ पर हम बात कर रहे हैं मैनेजमेंट की। देखिए, मैनेजमेंट के लिए उसे क्या करना पड़ेगा? By managing the human, physical, financial resource of the school. ठीक, option number A right answer रहेगा कि विद्यालय के मानवीय, भौतिक और वित्तीय संसाधनों का प्रबंधन करके, क्योंकि ऑप्शन में ही ऑर्गेनाइजेशनल मैनेजमेंट की बात चल रही है। ठीक, कम्युनिकेशन ये ठीक है, बट इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये ऑप्शंस आपके सही नहीं है। 190 है, which of the following is an important characteristics commonly found in effective school administrators at primary? प्राथमिक स्तर पर प्रभावी स्कूल प्रशासकों में सामान्यतः निम्नलिखित में से एक महत्वपूर्ण विशेषता है। वह एक महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी होगी प्राथमिक स्कूल के टीचर्स के एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटर्स के लिए? देखिए, अगर टीचर को एडमिनिस्ट्रेटर करना यानी कि प्रशासक करना है, मीन्स उसको स्कूल को चलाना है, तो उसके लिए आ, उसके पास होना चाहिए लीडरशिप एंड मैनेजमेंट। देखिए, मास्टरी ओवर सब्जेक्ट ये टीचर के लिए ज़रूरी है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन एक टीचर के लिए ज़रूरी है, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप ये भी टीचर के लिए ज़रूरी है, लेकिन मैनेजमेंट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है उसकी लीडरशिप और उसका मैनेजमेंट, तभी वो सही से एडमिनिस्टर एडमिनिस्ट्रेशन कर पाएगा। ठीक।
नेतृत्व और प्रबंधन सबसे ज़्यादा जरूरी होगा। आगे बढ़ेंगे 191 की तरफ। What are the pre vocational skills development activities design for. पूर्व व्यावसायिक कौशल जो है, प्री वोकेशनल स्किल्स जो है वो किसके लिए डेवलप की जाती हैं? To prepare for community service, to prepare the students for the world world of work, to prepare the student for the labour market, to prepare the students for the active programme. ये डेवलप की जाती है कि कार्य की दुनिया में बच्चा प्रवेश करने वाला है तो उसके लिए उसे तैयार किया जाए। तो option number B right answer रहेगा। कार्य जगत के लिए छात्रों को तैयार करने के लिए पूर्व व्यावसायिक कौशल की गतिविधियां डिजाइन की जाती हैं। 192 है, the work education programme provides student with the opportunity to develop skill for whom. कार्य शिक्षा कार्यक्रम छात्रों को किसके लिए कौशल विकसित करने का अवसर प्रदान करते हैं? कार्य शिक्षा कार्यक्रम से बच्चों की जो प्रोडक्टिव कैपेसिटी है वो बढ़ती है, बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन करना सीखते हैं। ठीक, बाकी ये सब भी ठीक है, लेकिन जो सबसे मेन फोकस होता है वो होता है प्रोडक्टिव कैपेसिटी पर। 193 है, why do we need gardening activities in school. School में गार्डनिंग की आवश्यकता क्यों है? देखिए हमें देखना इसका ब्रॉड एम। इसका ब्रॉड एम क्या है? To improve the environmental attitude. पर्यावरण के रवैया में बच्चे में सुधार लाना, पर्यावरण को लेकर बच्चे का जो रवैया है उसमें आप सुधार लेकर आओगे। To keep the student busy during their free time, ये तो है ही नहीं। To make students aware of gardening, ये तो नैरो एम हो जाता है। And to improve the school garden area, ये तो रूल हो, ये तो इसका कोई उद्देश्य होगा ही नहीं। ठीक है, तो मेन उद्देश्य ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला होगा, to improve the environmental attitude. आगे बढ़ेंगे 194 की तरफ। How can you protect students for food poisoning, from food poisoning. आप छात्रों को खाद्य विष बाधा से कैसे बचा सकते हैं? Checking the food before giving it, सही बात है, बच्चों को फूड देने से पहले टेस्ट कर लिया जाए। By asking the asking them, बच्चों से पूछो कि उनको किस चीज़ से एलर्जी है। By providing them healthy food, by providing, ये वाला थोड़ा बहुत ठीक है बी वाला, बट सही रहेगा ऑप्शन नंबर है कि देने से पहले आप क्या करें, उसकी जांच कर लें। भोजन तो स्वस्थ प्रदान करते हैं लेकिन कभी कभी दिक्कत हो जाती है। What are the cause of allergic asthma, allergy संबंधी अस्थमा के कारण क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर दिया गया था सीटेट के द्वारा, और इसके बारे में मुझे कोई खास ज़्यादा नॉलेज है नहीं, मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा था। केट हेयर, सेलाइवा, यूरिन, ये कुछ इसके कोज होते हैं। 196 है, two statements are given below, select the most select the options that correctly represent the relationship between the statement. अब दो स्टेटमेंट यहाँ पर दिए हुए हैं, अब इस उन स्टेटमेंट्स में संबंध दिए हुए हैं तो उन्हें हमें चूज करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है we will improve the physical environment of the school. ठीक है, हमें स्कूल के फिजिकल एनवायरनमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है या करना चाहिए।
Health of students and employees will improve, इस स्टूडेंट की हेल्थ और जो कर्मचारी हैं उनके स्वास्थ्य में सुधार आएगा, सही बात है। First statement is the reason for the second statement, second statement का रीजन फर्स्ट स्टेटमेंट है, बिल्कुल सही बात है। पहला कथन दूसरे का कारण है, आ, पहला कथन दूसरे का, पहला कथन दूसरे कथन का कारण है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा कथन हो रहा है मतलब स्टूडेंट्स और एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयज जो हैं उनकी हेल्थ इंप्रूव हो रही है, किस कारण से हो रही है? क्योंकि हमने फिजिकल एनवायरनमेंट स्कूल का सही कर दिया, तो right answer option number A ही रहेगा। दो कथन दिए हुए हैं, पहला हम विद्यालय के शारीरिक वातावरण में सुधार करेंगे, दूसरा छात्रों और कर्मचारियों के स्वास्थ्य में सुधार होगा। तो पहला कथन दूसरे कथन का कारण है। 97 की तरफ चलेंगे। Which of the following competencies is a teacher required to have? Teacher में किस तरह की कॉम्पिटेंस होना चाहिए? Knowledge of communication skills, teaching and learning process, बिल्कुल ठीक। Soft skill, lesson planning, classroom management होना चाहिए। Working with students, problem solving, teaching skills होना चाहिए। Instructional delivery, classroom management, soft skills, assessments, ये भी होना चाहिए। अब ये सब होना चाहिए। अब इसमें से कौन सा मोस्ट अप्रोप्रिएट है? देखिए इंस्ट्रक्शनल डिलीवरी यानी कि सही तरीके से निर्देशनों का वितरण कर सके, क्लास को मैनेजमेंट कर सके, सॉफ्ट स्किल्स हो और असेसमेंट भी हो, तो ये सारी ही चीज़ें एक टीचर के अंदर होना चाहिए। और सब सारे सही थे, चारों ऑप्शन सही थे, लेकिन हम कह सकते हैं कि डी वाले में हमें आ, चार तरह की चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। बाकी सब में तीन तीन चीज़ें थी, लेकिन डी वाले में हमें चार चीज़ें मिल रही हैं, तो इसमें ज़्यादा चीज़ें मिल रही हैं। कौन सी दक्षताएं शिक्षा में अवश्य होनी चाहिए? तो निर्देशात्मक वितरण, कक्षा प्रबंधन, सॉफ्ट कौशल और आकलन। 198 है। What is included in school physical health? School की फिजिकल हेल्थ में क्या इंक्लूड होता है? फिजिकल हेल्थ की बात चली स्कूल की। Presence of infrastructure, furniture, chemicals, biological agents, the site where a school is located, the surrounding environment including air and water. बिल्कुल सही बात है, इसमें हर चीज़ के बारे में बात कर दी। स्कूल का फर्नीचर वगैरह ठीक हो, बायोलॉजिकल एजेंट्स इन सबसे थोड़ा सा दूर हो, वैसी जगह रखा हो, वहाँ के एनवायरनमेंट की हवा पानी, मतलब ये सब चीज़ें हमें देखना चाहिए, ठीक। तो यही सही है, बाकी तो सब छोटे मोटे ऑप्शन हैं। बुनियादी ढांचा, फर्नीचर, रसायन, जैविक एजेंटों की उपस्थिति, जिस साइट पर स्कूल स्थित है उसके आसपास के वातावरण, हवा, पानी, ये सब हमें देखना होगा। 119, the child start crying when the mother leaves the child in school. जब माँ अपने बच्चे को स्कूल में छोड़कर जाती है तो बच्चा रोता है। ये किससे जुड़ा हुआ है? ये जुड़ा हुआ है सेपरेशन कंसर्न से इमोशनल एंजाइटी नहीं है, यहाँ पर स्ट्रेंज का वेरियस भी नहीं है, सोशल कंसर्न भी नहीं है। सेपरेशन कंसर्न है, कंसर्न है, बच्चे को चिंता है माँ से बिछड़ने की, दुश्चिंता है माँ से बिछड़ने की, इसलिए। The involvement of a culturally sensitive community in the school is important for all of the following reasons except of one. Identify the reason. विद्यालय में कल्चर की सेंसिटिविटी होना चाहिए, ये ज़रूरी है। हर एक मतलब इसके तीन करेक्ट ऑप्शन दिए हुए, एक गलत दिया हुआ है, तो जो गलत दिया हुआ है उसे हमें चूज करना है। ठीक है, पढ़ लीजिएगा आप क्वेश्चन को बढ़िया। It accept and include a student, एक मिनट, हाँ, it accept and include students racial और ethnic background, it improves the capacity of the culturally responsive teaching, it recognise and respects the diverse culture of the school, it improves parents teacher relationship. अब क्या होगा राइट आंसर? देखिए बाकी तीनों ही आंसर इसके सही हैं, तीनों ऑप्शन सही है, लेकिन पेरेंट्स टीचर रिलेशनशिप इससे ठीक होगा ये कोई इतना खास सही नहीं है, इसलिए हम right answer option number D को ही मानेंगे। विद्यालय में सांस्कृतिक रूप से संवेदनशील समुदाय की भागीदारी सभी कारणों से महत्वपूर्ण, केवल एक को छोड़कर। छात्र की नस्लीय जातीय पृष्ठभूमि को स्वीकारता है, वह किसी भी प्रकार की पृष्ठभूमि से आया हो सबको स्वीकार कर लेगा। सांस्कृतिक रूप से उत्तरदायी शिक्षण क्षमताओं को सुधारता है, ये भी ठीक है। विद्यालय की विविधता वाली संस्कृति की पहचान करता है, ये भी ठीक है। माता पिता शिक्षकों के संबंधों में सुधारने से ये इतना ज़्यादा रिलेटेड नहीं है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। इसके आंसर की आपको मिल जाएगी, तो ये इसके आंसर की हो जाती है। अब यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। प्लेलिस्ट बनी हुई है एक, अगर आप वो प्लेलिस्ट देखोगे तो वहाँ पर आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे। पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया जाएगा। और यदि आपको कहीं डाउट रहता है किसी भी क्वेश्चन में तो आप उस क्वेश्चन का नंबर लिखकर कमेंट कर सकते हैं। ठीक, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।